नमस्कार दोस्तों, हम इस वीडियो में देखने वाले हैं एम Aadhar card apps क्या है और यूज़ kaise kare और इसमें हम क्या क्या सर्विस मिलेगा ये आज की इस वीडियो में देखेंगे। दोस्तों एम Aadhar card का मतलब ये होता है कि आप वहाँ से E Aadhar card download कर सकते हैं और Aadhar card में जो भी करेक्शन कर सकते हैं, Aadhar card अपडेट कर सकते हैं। इसमें आप बहुत सारा सर्विस मिल जाता है जिसे आप घर बैठे ऑनलाइन कर सकते हैं अपने मोबाइल से। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, इसमें आपको मोबाइल पर आ जाना है और प्ले स्टोर में ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले एम Aadhar card यहाँ पर टाइप कर लेना है। ये ठीक एम Aadhar card का आपको ऐसा मिलेगा जिसमें आप देख सकते हैं एम Aadhar card, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं एम आई Aadhar card. तो इसमें आप यहाँ पर इंस्टॉल करने का ऑप्शन मिलेगा, इसमें इंस्टॉल कर लेना है आपको। इसके बाद वेट कर लेना है दोस्तों इंस्टॉल होने तक। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर ओपन हो गया ऑटोमेटिक, ठीक है, आपको ओपन करना है। आप यहाँ पर इंस्टॉल तो हो गया आपका ऐप, इसके बाद आपको ओपन करने का ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर, ठीक है, ओपन करना है आपको। इसके बाद आपको नेक्स्ट प्रोसेस आपको क्या करना है, यहाँ पर कुछ वीडियो, ठीक है, आपको अलाउ करना है, परमिशन देना है कि आपको इस तरह, ठीक है। तो यहाँ पर यूजिंग ऐप आपको फिर से आपका जो फोटोज़ मीडिया है वो डिवाइस को आपको अलाउ करना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे यहाँ पर नेक्स्ट करते जाना है आपको, ठीक है। इसके बाद आपको गेट स्टेट पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको कुछ यहाँ पर परमिशन दिया है, इसको आपको यहाँ पर क्या करना है, पढ़ लेना है, या तो आप डायरेक्ट देख सकते हैं, ठीक है। इसमें आप क्या क्या है यहाँ पर आपको दिया है, इसके प्रोसेस आपकी वजह से कैसे करना है, क्या करना है, इसका सभी चीज़ आपको डिटेल मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इसमें आपको क्लिक करना है, ठीक है। आपका एम Aadhar card मिल गया। आप इसमें आपको क्या करना है, सबसे लैंग्वेज आपको पूछ रहे हैं तो आप जो भी सिलेक्ट करना चाहते हैं यहाँ पर क्लिक करेंगे तो बहुत सारा आपको हिंदी भी मिल जाएगा। हिंदी में अगर करना चाहते हो तो हिंदी पर आपको डाउन करना है और आपको जारी पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। दोस्तों इसमें अपना जो Aadhar card में mobile number, registered mobile number, जिस Aadhar card से लिंक है मोबाइल नंबर, उस मोबाइल नंबर को आपको दर्ज करना है। जैसे कि यहाँ पर मैं दर्ज कर रहा हूँ और आपको क्या करना है, सबसे पहले अगला पर आपको क्लिक करना है दोस्तों। उसके बाद अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा जिसको आपको फिल करना है, ठीक है, और उसके बाद प्रस्तुत करें यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंटिन्यू अपडेट अवेलेबल, ठीक है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर देख सकते हैं भारतीय विशिष्ट पहचान आपका यहाँ पर क्या क्या है, डाउनलोड कर सकते हैं Aadhar card, यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड करने का। आप यहाँ पर नियमित आधार पर भी आधार संख्या और यहाँ पर सब वेट कर लेते हैं दोस्तों, कुछ अपडेट हो रहा है, कुछ परमिशन मांग रहा है, ठीक है, तो आपको वेट कर लेना है, ठीक है। आपको कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट सीधा फिर डाउनलोड पर आपको क्लिक करना है, नियमित आधार आधार संख्या आपको, ठीक है। जब अब आप आधार संख्या डालेंगे तो यहाँ पर कैप्चर डालना है, जिसके आधार नंबर आपको डाल देना है बस।
और जो कैप्चा दिया है इसको आपको फिल करना है। उसके बाद ओटीपी अनुरोध पर आपको क्लिक करना है। ओटीपी चेक कर लेना है दोस्तों। इसके बाद सत्यापन करें पर आपको क्लिक करना है। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पास आपका किस तरह है और यहाँ पास आपको ओपन पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पास पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। इसमें आपका पीडीएफ में एक पासवर्ड फिल करना होता है, जैसे कि पासवर्ड आपका जो भी है उस पासवर्ड को आपको फिल करके आपको ओपन कर लेना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पास मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। आप देख सकते हैं पासवर्ड आपका शुरू का चार अंक, ठीक है, शुरू का जो चार अंक है आपको कैपिटल में डालना है और लास्ट अंक जो डेट ऑफ बर्थ होता है, जिससे किसी का उन्नीस सौ संतानवे है, छियानवे, पंचानवे है, उसी तरह आपको डाल देना है और उसके बाद आपका यहाँ पर Aadhar card मिल जाएगा। तो इस तरह का Aadhar card आपको मिल जाएगा दोस्तों, आप देख सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर क्या क्या आप काम और कर सकते हैं ये देखेंगे, ठीक है। जिससे कि यहाँ पर सबको पीसी ऑर्डर कर सकते हैं, Aadhar card सत्यापन करा सकते हैं, बस वेरीफाई ईमेल आप कर सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ पर और क्या क्या मिलेगा आप देख सकते हैं। सर्विस आपको क्या करना है, सबसे पहले आधार सत्यापन, ठीक है, आधार सत्यापन भी आप करा सकते हैं यहीं से, ठीक है। तो ये बहुत सारा आपको सर्विस मिल जाता है दोस्तों, आप यहाँ पर से रिक्वेस्ट कर सकते हैं जिससे आधार स्थिति की जांच करें आपको, ठीक है। आधार में अपडेट की स्थिति जांच कर सकते हैं, पता अपडेट की स्थिति आपको, ठीक है, यहाँ पर अपडेट पता अपडेट की स्थिति भी है। आप यहाँ पर अपना आधार नंबर और जो अपडेट रिक्वेस्ट नंबर होता है उसको आपको फिल करके आप चेक कर सकते हैं। तो इसमें आपका मेरा आधार पर आपको क्लिक करना है, तो यहाँ पर सबको पासवर्ड बनाना है और इसमें दोस्तों बहुत सारा आपको सर्विस मिल जाता है, लेकिन आप यहाँ पर रजिस्टर माई आधार पर क्लिक करेंगे तो ठीक है, इसमें आपको एक पासवर्ड बनाना होता है जो आपकी।